हेलो एवरीवन, आज है 25 मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Network18 के बारे में। देखिए 52 रुपीस का ये शेयर है और काफ़ी बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। देखो, बाजार अच्छे मूड में नहीं है, बाजार में हमें कल गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन एक बहुत बड़ा करेक्शन कह लो कि Network18 में चल रहा है। 7% तक गिर चुका था ये कल ये शेयर। तो बातचीत करेंगे इस वीडियो में कि चल क्या रहा है, मौके बन रहे हैं कि नहीं। और देखो, मुकेश अंबानी इस कंपनी के मालिक है, तो बातचीत करना बनता भी है कि क्या यहाँ पर कोई पर्दे के पीछे बड़ा गेम चल रहा है। देखिए, वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Network18 का जो शेयर है ये 7% की गिरावट दिखा रहा है, 52 रुपीज़ पर जा चुका है। और देखिए, अगले हफ्ते से आईपीएल भी शुरू हो रहा है और आईपीएल के जो राइट्स है वो इन्होंने ही खरीदे हैं, लेकिन फ़ायदा इनको नहीं मिलने वाला है। ठीक है, फ़ायदा मिलने वाला है जियो को। हालांकि जियो ने खरीदे, जियो सिनेमा ने खरीदे हैं और जियो सिनेमा में भैया फ्री में आईपीएल दिखाई जाएगी, यहाँ पर फ्री में आईपीएल दिखाई जाएगी वहाँ पर। तो जियो सिनेमा पूरा अलग एंटिटी है, वो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का पार्ट है, रिलायंस जियो का पार्ट है, उसका Network18 से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, लेकिन एक चीज़ आपको पता है कि Network18 की एक कंपनी है, मतलब Network18 में ही एक आती है वूट करके, ओटीटी प्लेटफॉर्म है वूट, और वूट के ओटीटी प्लेटफॉर्म एक सब्सक्रिप्शन बेस है जहां पर आपको पैसा चुकाकर आपको वहां पर जो, जो भी वेब सीरीज़ है, मूवीज़ है, वो आप देख सकते हो। मतलब अमेजॉन की तरह आपको पैसा खर्च करके देखना होता है। लेकिन जियो सिनेमा एक फ्री प्लेटफॉर्म है, एड्स दिखती है वहां पर, लेकिन फ्री प्लेटफॉर्म है, आपको कोई पैसा पे नहीं करना है। और बड़ी बात यह है कि ऑल्ट बालाजी के, वूट के कई सारे शोज जियो सिनेमा में आप फ्री में देख सकते हो। तो जाहिर सी बात है वूट का इनका जो एक एंटिटी है वहां पर एक डेंट लगने वाला है आने वाले दौर में। मुझे लगता है कि as a OTT platform Voot का सक्सेस होना मुश्किल है, क्योंकि जियो सिनेमा को बड़ा बनाया जाएगा इसके जरिए। और दूसरी बड़ी बात यह है कि अब आप खुद सोचिए कि जियो सिनेमा अगर सब कुछ फ्री में बांटना शुरू कर दे रहा है, अगर इवन अगर आप देखो तो Network18 में जो कलर्स आता है, इवन, अ, जो इन, इन्हीं की एंटिटी है, चाहे सीएनबीसी की बात करें, Network18 की बात करें, इनके खुद के प्लेटफॉर्म जैसे कि कलर्स वगैरह की बात करें, वो आप जियो सिनेमा में फ्री में देख सकते हो। तो इनकी जो टीआरपी है कह लो, हालांकि देखो अभी भी बहुत सारे लोग आने वाले दौर में ऐसा नहीं है कि भाई आप यहीं पर स्विच करेंगे, मतलब ऐप पे स्विच करें, ऐसा नहीं होगा। टीवी देखने वाला वर्ग पूरा अलग वर्ग है, लेकिन फिर भी एक कहते हैं ना कि वहाँ पे से ट्रैफिक यहाँ पर आ रहा है, जियो सिनेमा की तरफ जा रहा है। तो जियो सिनेमा को बड़ा बनाया जाएगा और इनका क्या होगा ये कहना मुश्किल है अभी के वक्त में।
अब देखिए पिछले एक महीने में अगर हम देखेंगे तो साढ़े आठ परसेंट की गिरावट आई। इससे पहले भी पचास रुपये तक गया था, वापस बाउंस बैक करके साठ पे चला गया। लेकिन एक साल का अगर हम ग्राफ देखेंगे तो चालीस परसेंट की गिरावट है, कहाँ से टूट कर एक सौ पंद्रह रुपये से। और दो बार ऐसा, और जो लो बना था वो पचास का बना था, ठीक है, वापस बाउंस बैक आया लेकिन वापस वहीं पे जा रहा है। अगर हम बात करें पिछले पाँच साल की तो कोविड काल में सत्रह रुपए का ये शेयर था, सत्रह रुपए का। एक बड़ी रफ्तार पकड़ी इसने ज़रूर थी, काफ़ी अच्छी रफ्तार थी यहाँ पर कह सकते हो, काफ़ी ऊपर तक शेयर गया, लेकिन वापस अभी करेक्शन वाला माहौल चल रहा है और आधे से भी ज़्यादा टूट चुका है ये शेयर, आधे से भी ज़्यादा टूट चुका है। और मैं मानता हूं कि शायद पचास के आसपास एक सपोर्ट मिलना चाहिए, क्योंकि इससे पहले भी अगर आप देखोगे तो दो हज़ार इक्कीस में जून से लेकर अगस्त महीने तक, सॉरी सितंबर महीने तक भी ये पचास रुपए की रेंज में लंबा टाइम इसने बिताया था, एक सपोर्ट वहां पर बना था। तो मुझे लगता है कि शायद पचास के आसपास सपोर्ट बनना चाहिए। अगर नहीं बना, अगर पचास का लेवल भी तोड़ दिया तो शायद आपको आने वाले दौर में चालीस तक के भी लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं। अगर पचास का लेवल तोड़ा तो, अगर पचास पे सस्टेन कर गया तो वापस थोड़ा बहुत बाउंस बैक भी आएगा, लेकिन अगर नहीं टिक पाया तो चालीस तक भी जा सकता है। जो इनिशियल सपोर्ट है वो पचास का है, उसके बाद सेकंड सपोर्ट चालीस रुपए के आसपास देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात करूँ Network18 की तो पच्चीस लाख के आसपास का वॉल्यूम्स देखने को मिला। अच्छी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड नहीं हो रहे हैं यहाँ पर। और देखा जाए तो यहाँ पर कंपनी को लेकर डिविडेंड की बात करें तो पे नहीं करे, दो हज़ार आठ में पे किया था आखिरी बार। रेवेन्यू देखो तो ठीक ठाक है, कोई उतने बड़े अच्छे नहीं है। अगर मैं आपको इनके रेवेन्यू की तरफ ले चलूँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर सबसे पहले, तो कंपनी के जो रेवेन्यू है वो ठीक तो नहीं लग रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो एक हज़ार छः सौ पचपन था, एक हज़ार छः सौ इक्कीस रहा, लेकिन जून में एक हज़ार तीन सौ चालीस पे चला गया। अब तेज़ी दिखा ज़रूर है पिछले तीन क्वार्टर में, पिछले दो क्वार्टर में कह लो कि धीरे धीरे करके रेवेन्यू बढ़ा ज़रूर है, लेकिन प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर प्रॉब्लम शो हो रही है। जो कंपनी पहले प्रॉफिटेबल थी, अच्छा प्रॉफिट कर रही थी, सौ करोड़ का प्रॉफिट कर रही थी क्वार्टरली, पिछले तीन क्वार्टर में बड़ा लॉस दिखाया है इसने। जून क्वार्टर में तीन करोड़ बत्तीस लाख का नुकसान हुआ, सितंबर क्वार्टर में छत्तीस करोड़ पचास लाख का इनको नुकसान हुआ, लास्ट क्वार्टर में सात करोड़ सत्तर लाख का लॉस हो गया। तो नुकसान है कंपनी का। अगर आप इनकी नेटवर्थ भी देखोगे तो यहाँ पर भी कुछ खास नहीं बल्कि कम हो रही है। क्वार्टरली अगर आप देखोगे इनकी नेटवर्थ तो कम हो रही है। ईयरली देखोगे तो गिर ही रही थी, लेकिन थोड़ी बहुत बहुत बढ़नी शुरू हुई ज़रूर है, लेकिन फिर भी कम है, ये काफ़ी कम है। Network18 को लेकर अगर हम बात करेंगे तो कंपनी का जो पी रेशो वो अट्ठाईस का है। कोई भी एनालिस्ट यहाँ पर अपनी राय अभी नहीं दे रहा है क्योंकि देखो रिस्क की बहुत कंपनी है ये। बात करने जाए कंपनी में तो सेवेंटी फाइव परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, प्रमोटर रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास है। यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी एट परसेंट है म्यूचुअल फंड के पास, डोमेस्टिक ने हाथ भी नहीं डाला, कुछ नहीं खरीदा। एफ आई एस के पास फाइव पॉइंट फिफ्टी सेवन परसेंट की होल्डिंग है। देखिए म्यूचुअल फंड डोमेस्टिक की बात करें तो वो उतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं है यहाँ पर।
और एफ आई के पास है लेकिन ठीक ठाक ही है, थोड़ी बहुत ही है। यहाँ पर रिटेल और अदर की होल्डिंग 18.85% है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 4.92% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं, अदर पार्टीज 13.93% की होल्डिंग पर है। देखिए Network18 एक नहीं कई कई जगह पर काम करता है। सबसे पहले इनकी न्यूज़ की बात करें तो न्यूज़ के पास अगर आप देखो तो C N B C T V eighteen से लेकर सी एन बी सी आवाज़ से लेकर बाजार से लेकर सी एन एन तक से लेकर कई सारी है, अलग अलग लैंग्वेजेस में है, अलग अलग लैंग्वेजेस, ठीक है। और एंटरटेनमेंट की भी अगर हम बात करें तो कलर्स इनका सबसे बड़ा है यहाँ पर प्लेटफॉर्म, रिश्ते से लेकर एम टी वी बीट्स से लेकर वी एच एस से लेकर कई सारी है। और जो वूट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, वूट की जो मैं बात कर रहा हूँ यार, ये इनका अच्छा प्लेटफॉर्म हो सकता था, लेकिन जियो सिनेमा अब इसको खा जाएगा, खा जाएगा अब इनको, वूट को। अगर निकोलोडियन भी यहाँ पर है और ये सारा, ये जितनी भी चैनल्स है ना, ये जितना भी है आपको कंटेंट जो Network18 का, हिस्ट्री टीवी 18 यहाँ पर इनका है, कई सारा, ये जितनी भी चैनल्स है जो आप वूट में पैसा देके देख रहे हो ना, वो सारी की सारी जियो सिनेमा में आने वाले दौर में फ्री में दिखाई जाएगी, फ्री में दिखाई जाएगी। डिजिटल कंटेंट की बात करें तो मनी कंट्रोल भी इन्हीं का है, फर्स्ट पोस्ट भी इन्हीं का है, Network18 की जो, जो जितनी भी वेबसाइट्स हो गई अलग अलग रीजनल की, वो भी इन्हीं की है। यहाँ पर बात करने जाए तो बुक माई शो, जो फिल्मों की टिकट हम बुक करते हैं, वो भी इन्हीं का है। पब्लिशिंग में भी कुछ इनके है, खुद के है यहाँ पर। और मोशन पिक्चर्स में वाईकॉम 18 इन्हीं का है। लेकिन हालांकि भैया अभी तो बॉलीवुड की लंका लगी पड़ी है, पिछले लंबे समय से कोई बड़ी पिक्चर इनकी आई नहीं है, आगे आएगी कि नहीं कहना मुश्किल है। Network18 को लेकर अगर हम बात करने जाए तो कंपनी के अच्छे खासे क्वांटिटी में प्रमोटर की होल्डिंग ज़रूर, लेकिन दिक्कत यहाँ पर यह है कि जियो इनको खाने वाला है आने वाले दौर में, ये मेरा मानना है, ठीक है, ये मेरा मानना है। लेकिन हाँ, बीच बीच में स्विंग ट्रेडिंग के मौके ज़रूर बनेंगे और अभी खरीदारी करी है तो देखो बने रहना चाहिए, लेकिन गिरावट आएगी क्योंकि डाउनवर्ड अगर आप देखोगे तो है, यहाँ पर आप देखोगे तो लगातार डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी दिखा रहा है ये, और अभी रुक नहीं रहा है। और मुझे अभी भी लगता है कि थोड़े बहुत करेक्शन बन सकते हैं। अगर पचास रुपये के आसपास नहीं रुका तो चालीस तक भी जा सकता है, लेकिन अगर पचास के आसपास सपोर्ट बन गया, रुक गया, तो फिर बाद में पचपन साठ तक भी जाएगा, लेकिन चांसेस थोड़े से कम है क्योंकि जिस तरीके की मार्केट को लेकर अपडेट्स आ रही है वो पॉजिटिव नहीं है, और अगर पूरा बाजार अच्छे मूड में नहीं होगा तो इस पर भी असर तो पड़ेगा। तो यही कहूँगा, थोड़ा सा इंतज़ार करिए, पहले देखिए कि सपोर्ट बन रहा है कि नहीं। अगर नहीं बन रहा है तो आपको पता है कि नीचे तो जाएगा ये, ठीक है। अगर सपोर्ट बन गया तो ऊपर भी भागता हुआ नज़र भी आ जाएगा आपको। तो यहाँ पर अभी बस वेट एंड वॉच का ही मैं कहूँगा, सजेस्ट करूँगा, यहाँ पर सिर्फ वेट एंड वॉच करिए, खरीदारी करने की अभी उतनी ज़्यादा जल्दबाजी मत करिएगा। बाकी मर्जी आपकी है भैया, आपको रिस्क लेना है ले सकते हो। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Network18 के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.